पत्रकार बंधों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूँ कि बड़े शोटे से नोटिस में आपने हमारी प्राथना स्विकार कर यहां आना निश्चित किया है इसका उन्हें बहुत बहुत धन्यवाद आज जिला चमबा का भारती जन्ता पार्टी की नब न्युक्त कारेकारणी की पहली बैठक आज हुई और यह एक परिच्यात्मक बैठक थी सभी कारेकरता मित्रों से बैठके बाचीत हुई और मैं बधाई देना चाहता हूँ जिला चमबा के नब नुक्त अध्यक्ष भाई धीरज नर्याल जी का कि उन्हें जो अपनी कारेकारणी का गठन किया है उसमें पुराने कारेकरताओं को भी लिया है और नई जोश को भी लिया है तो इस वार की जो कारेकारणी है उसमें जोश और होश का मिश्रन है जो आने वाले समय में जिला चमबा में भारतिय जनता पार्टी को संगठनात्मक रूप में भी और जो आने वाला लोकसभा चुनाब है उसके लिए भी जिला चमबा में भारतिय जनता पार्टी का देना चाहता हूँ कि यह होकर रहेगा और आज की बैठक का जो मुख्य मुद्दा था अगले कल पहली सेप्टेंबर से लेके 15 सेप्टेंबर तक राष्टिये नेत्रितों के अवाहन पर पूरे देश में भारती जनता पार्टी एक अलग सा अनुठा और अनुबम कारेकरम शुरू करने जा रही है वो है मेरी माटी मेरा देश इस कारेकरम के तहट भारती जनता पार्टी के सभी नेता सभी कारेकरता है चाहे वो हमारे आदरणी विधायक है चाहे वो हमारे जिला परदेश के पदादिकारी है चाहे वो मंडल स्तर के कारेकरता है सभी कारेकरता टोलियां बनाकर जाकर दस्तक देंगे जिन शहीदों ने इस देश की एकता अखंडता को अक्षुन रखने के लिए इस देश के आधरनिय प्रधान मंत्री जिने दिल्ली और वो अम्रित बन के प्रती वो डेटिकेट होगा उन योधाओं के प्रती जिन्होंने भरी जवानी में देश के लिए अपने प्राणों की बली दे दी और भारती जन्ता पार्टी के शीष नेत्रतों ने ये निरने किया है कि हर घर से पूरे देश में जो अम्रित बन बनेगा हर घर से हर घर से उस घर की पवित्र जो मिट्टी है एक चुटकी मिट्टी लेकर उस मिट्टी को कलच में भरके पूरे हिमाचल परदेश में पहली सेप्टेंबर से लेके 15 सेप्टेंबर तक एक अभियान चल रहा है और उसके बाद ये मिट्टी जो है देश के परदान मंत्री डिली के बॉडर पर रसीप करेंगे और वो जो मिट्टी है वो जो अम्रित बन डिली में बन रहा है वो मिट्टी उस अम्रित बन का हिस्सा होगी ये एक ऐसा अनुपम अनूठा कारेकरम जो है भारती जनता पार जो शहीदों के प्रती इस देश के प्रधान मंद्री के मन में शद्दा है, सम्मान है और वो जो अमरित बन बन रहा है उसमें पूरे देश के जो नागरिक हैं उनके घर की पवित्र मिट्टी भी शामिल हो ये कारेकरम जो है इस कारेकरम की रूप रिखा त्यार करने के लिए आज जिला चमबा की बैठक बुलाई गई थी अगले कल से ये कारेकरम पूरे जोर शोर से शुरू होने जा रहा है और ये तीन चरनों में कारेकरम चलेगा अभी पहले पहली से पंद्रा सेप्टेंबर तक हम उस मिट्टी को इकठा करके दिल्ली तक पहुंचाएंगे उसक सबके बीच में सांचा कर लेंगे एक तो ये आज की बैठक का मुद्दा था दूसरा मैं आप सबके माध्यम से देश की आदरनीय प्रधान मंत्री जी को बधाई देना चाहता हूँ क्योंकि पिछले कल रक्षा बंदन का पविद्र दोहार था और जैसा कि हमारे देश की एक परंप्रा है हमारे सनातन की परंप्रा है कि रक्षा बंदन के दिन भाई अपनी बहन को जब वो रक्षा सुत्र बांदती है बहन तो कुछ ना कुछ उपहार के रूप में देता है तो कल जैसे आपको पता होगा कल देश के परंदन मंत्री जी ने जो हमारा घरेलू गैस सिलिंडर है उसमें उसकी कीमत में 200 रुपे की कड़ोती करके और दूसरा जो केंदर की तरफ से एक जो उजवला योजना है जिस योजना के तहट पूरे देश में आठ करोड बहने उजवला गैस कनेक्शन के माध्यम से लावानवित हो रही है कल देश के परदान मंत्री जी ने 75 लाख और गैस कनेक्शन उजवला योजना के तहट देने का निरने किया है तो मुझे लगता है कि ये रक्षा बंदन के दिन देश के परदान मंत्री जी ने अपनी बहनों को पूरे देश की अपनी बहनों को एक तोफे के रूप में गैस के सिलेंडर की कीमत में 200 रुपे की कमी कर और उजवला गैस योजना के तहट 75 लाख और गैस कनेक्शन देने का निरने किया है मैं अपने सभी नेतागन की और से देश के परदान मंत्री जी को आपके चैनल के माद्यम से बधाई भी देना चाहता हूं अभार भी व्यक्त करना चाहता हूं कि उन्होंने एक बहुत बड़ा निरने देश की अपनी मात्री शक्ति के लिए किया है इसके लिए मैं उनका वार व्यक्त करता हूं मुझे तो यह कहना था आपको कुछ कुछ नहीं कि अपने बढ़ाई कि भाई ने बहन कोई दी तो चार साथ के बाद यह क्या सुझा जाए इसको कि इलक्षिन आये तब हुआ यह ने बिलकुल इलेक्षिन के लिए भी नौ महीने का समय पढ़ा है इलेक्षिन के का इससे कोई मतलब नहीं है लेकिन यह एक ऐसी है यह जो गैस की जो पहले उपलब तती एक ग्लोबल फिनोमेन है जब देश के परदानमंद्री को लगा कि अब इस समय यह सुविधा अपनी बेहनों को दी जा सकती है वो सुविधा उन्होंने दी है लेकिन जैसा कि आप कह रहे हो कि चुनाब के नजदी किया गया निरना है ऐसा निरना है पिलकुल हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूटीब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकोन को दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें इसी दरहा के और भी अपडेट्स के लिए फॉलो करें हमारा इंस्टेग्राम पेज हिमाचल.केस्री